अपनी वर्दी के दम पर अपराधियों के मन में डर पैदा करने वाली, भ्रष्टाचार को रोकने के लिए टीमें बनाने वाली पुलिस अब खुद घोटाले करने से बाज नहीं आ रही है। ऐसा ही एक मामला करनाल पुलिस की अकाउंट्स ब्रांच से सामने आया है। इससे करनाल पुलिस की किरकिरी हो रही है। कर्मचारियों ने फर्जी बिल लगाकर 44 लाख का घोटाला किया है। पुलिस विभाग में ही ऐसे कर्मचारी बैठे हैं जो सरकार को चूना लगाने में जुटे थे और घोटाला कर रहे थे। पुलिस ने अब करनाल के एसपी ऑफिस की अकाउंट ब्रांच में पुलिसकर्मियों के टीए के नाम पर चौवालीस लाख पैंतीस हजार तीन सौ पचहत्तर रुपए हड़पने के आरोप में दो एएसआई को कोर्ट में पेश किया है। आरोपी एएसआई साहब सिंह व एएसआई राजबीर को पुलिस ने तीन दिन के रिमांड पर लिया है। इन्हें अब 24 फरवरी को कोर्ट में पेश किया जाएगा। वहीं इस पूरे मामले पर पुलिस विभाग कुछ बोलने को तैयार नहीं है। एसपी, डीएसपी से लेकर सभी ने चुप्पी साधी हुई है। करनाल एसपी ऑफिस की अकाउंट्स ब्रांच ने दो लोगों को पुलिसकर्मी दिखाते हुए उनकी यूनिक आईडी बना दी और दो चतुर्थ श्रेणी कर्मचारियों को भी आईडी बना दी। यूनिक आईडी हर एक सरकारी कर्मचारी की होती है, जिसके आधार पर विभाग उसके खाते में सैलरी व अन्य भत्ते डालता है। इस तरह फर्जी यूनिक आईडी बनाकर विभाग के चारों आईडी पर पुलिस कर्मियों के टीए बिल डाले गए। आइए आपको बताते हैं कि कैसे खेला जाता था यह फर्जीवाड़े का खेल। जानकारी के अनुसार अकाउंट्स ब्रांच में काम करने वाले कर्मचारी फर्जी बिल और ट्रेवलिंग बिल बनाते थे। उसके बाद किसी नए कर्मचारी की यूनिक आईडी बनाते थे, जिसमें वो फर्जी बिल की और ट्रेवलिंग बिल की रकम डालते थे। अकाउंट्स ब्रांच के कर्मचारियों ने दो ऐसे कर्मचारियों की यूनिक आईडी भी बनाई थी जो पुलिस विभाग में काम ही नहीं करते और उनके अकाउंट्स में पैसों की बरसात करते रहे। ये घोटाला 2016 से शुरू हुआ था और अब तक चल रहा था। पुलिस के अधिकारियों को इस बात की भनक इसलिए लगी क्योंकि दो कर्मचारियों के अकाउंट्स में 10 लाख से ज्यादा चले गए थे। पुलिस को गड़बड़ लगी और जब मामले की जांच की गई तो उन दो कर्मचारियों का पुलिस विभाग से कोई लेना देना ही नहीं था। फिलहाल इस मामले से करनाल पुलिस की काफी किरकिरी हो रही है। पुलिस के मुताबिक फर्जी तौर पर बनाई गई आईडी के मुताबिक बलवान सिंह, सुमित कुमार नकली पुलिस कर्मचारी हैं। यह आरोपियों के रिश्तेदार हैं या अन्य कोई और, इस पर जांच के बाद क्लियर होगा। पुलिस में चतुर्थ श्रेणी के कर्मचारी विजय कुमार व नाथी राम के अकाउंट्स में पैसा जारी हुआ है। 12 फरवरी को सीएम के नाम भेजी शिकायत डीजीपी को मिलने पर जांच की गई तो इसका खुलासा हुआ। एसपी सुरेंद्र सिंह भोरिया ने सिविल लाइन थाने में धोखाधड़ी समेत कई धाराओं में केस दर्ज करवाया है। मामले में आरोपी एएसआई साहब सिंह व एएसआई राजबीर को गिरफ्तार कर लिया गया है। चार कर्मचारियों को ब्रांच से लाइन हाजिर कर दिया गया है। कई अन्य से पूछताछ की जा रही है। फर्जीवाड़े में पूरी अकाउंट्स ब्रांच के संलिप्त होने का संदेह जताया जा रहा है। एसपी ने इंद्री के डीएसपी रणधीर सिंह की अध्यक्षता में एसआईटी गठित की है, जो मामले की जांच कर रिपोर्ट देगी।
JBD Banquets लाए हैं Incredible Marriage Palace Rajgharana and the finest banquet hall Jyoti Garden. World class catering, centrally air conditioned, lush green lawns, state of the art lighting.
A perfect venue for wedding, launching and parties. Rajgharana and Jyoti Garden at JBD Banquets Enterprise.
ऐसे ही लेटेस्ट खबरें पाने के लिए बेल आइकन को क्लिक कर हमारे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।